Please like and subscribe.
नमस्कार दोस्तों, मैं निधि तिवारी और स्वागत है आपका मेरे चैनल udaan jindagiki में। दोस्तों आज की हमारी रेसिपी है राजमा मसाला। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। तो राजमा बनाने के लिए सबसे पहले मैंने रात में राजमा भिगो दिया था। फिर आधा चम्मच नमक डालकर मैंने इसको 6 सीटी आने तक उबाला है।
अब मैंने एक
पैन लिया है, उसमें 2 टेबलस्पून तेल डालकर तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। और जब तेल हमारा गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे हाफ टेबल स्पून जीरा। जीरा ब्राउन हो रहा है। जब जीरा ब्राउन हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे अदरक और लहसुन। अदरक और लहसुन को बारीक काट लिया है, आप चाहे तो इसका पेस्ट बनाकर डाल सकते हैं। अदरक लहसुन को हमें लगभग 10 से 15 सेकंड तक पकाना है। फिर इसके बाद में हम इसमें ऐड करेंगे हरी मिर्च। तो मैंने यहाँ पर 3 मिर्च का यूज़ किया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जितना आपको तीखा खाना है उतनी उस हिसाब से आप हरी मिर्च का यूज़ करें। और फिर मैंने इसमें डाला है 2 खड़ी लाल मिर्च। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो डालें, वरना इसको स्किप भी कर सकते हैं। हरी मिर्च को हल्का सा ब्राउन होने देंगे और फिर हम इसमें डालेंगे प्याज और टमाटर का पेस्ट। तो मैंने यहाँ पर 3 प्याज और 3 टमाटर का यूज़ किया है। अब हमें इसको लगभग 2 मिनट तक पका लेना है। फिर हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। मैंने हाफ टेबल स्पून पिसी हुई हल्दी डाली है। 1/4 टेबल स्पून से भी कम मैंने यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर डाला है। लाल मिर्च पाउडर का यूज़ खाने में मैं बहुत कम करती हूँ। 1 टेबल स्पून पिसी हुई धनिया और 1 पिंच हींग डाली है। अब हमें इसको मिक्स करना है और हमें इसको लगभग 2 से 3 मिनट तक पका लेना है। मसाले हमारे पक चुके हैं। अब हम इसमें राजमा डालेंगे। फिर हमें इसको मिक्स करना है। राजमा उबालते टाइम जो हमने पानी का यूज किया था वही पानी है डाला है मैंने। हमने अलग से इसमें पानी ऐड नहीं किया है। और नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर लीजिए।
लगभग 3 मिनट हो गए हैं सब्जी को उबलते हुए, तो तैयार है हमारा राजमा। चाहें तो राजमा को उबालते टाइम ही आप उसमें कुछ तेज़पत्ता, 2-3 तेज़पत्ता और 2-3 बड़ी इलायची भी डाल सकते हैं। दोस्तों तैयार है हमारा मसाला राजमा। आप कमेंट करके बताइएगा कि आपको यह रेसिपी कैसी लगी। आपको ये रेसिपी अगर पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thank you.